नमस्कार दोस्तों, आज है रविवार 17 सितंबर 2023 और इस वीडियो में बात करेंगे RELIANCE POWER के शेयर के बारे में। शेयर अच्छी तेजी दिखा रहा है। पिछले एक महीने में शेयर ने 15% से ज्यादा की तेजी दिखाई है। ऐसे में टेक्निकल चार्ट्स पे जानेंगे कि क्या ये तेजी कंटिन्यू करेगी, शेयर के लिए सपोर्ट कहाँ पे है और कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं। तो वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स, वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। डायरेक्टली टेक्निकल चार्ट्स पे चलते हैं और मैंने RELIANCE POWER के शेयर को वीकली टाइम फ्रेम में खोला हुआ है। सबसे पहले एमएसीडी इंडिकेटर पे चेक करते हैं और यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि शेयर में लगातार बाइंग एक्टिविटी चल रही है। ये जो ग्रीन बार्स हैं जिनको हम हिस्टोग्राम कहते हैं वो क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि शेयर में week by week buying activity चल रही है। इसका मतलब बड़े प्लेयर्स इस शेयर को एक्युमुलेट कर रहे हैं। यहाँ एक बार एक वीक को सिग्निफाई करता है। तो आप देखिए पिछले कितने हफ्तों से शेयर में लगातार खरीदारी चल रही है। तो हिस्टोग्राम दिखा रहा है कि शेयर में लगातार बाइंग चल रही है और एमएसीडी लाइन ने सिग्नल लाइन को क्रॉस किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी एक बुलिश इंडिकेटर माना जाता है। तो एमएसीडी इंडिकेटर इस शेयर को लेकर काफी पॉजिटिव पिक्चर प्रेजेंट कर रहा है। शेयर अच्छा है, शेयर में लगातार बाइंग चल रही है, साथ ही एमएसीडी लाइन ने सिग्नल लाइन को क्रॉस किया है। अब दूसरे इंडिकेटर्स की तरफ चलते हैं और बोलिंजर बैंड में भी आप देख सकते हैं एक एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है। ये जो एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है बोलिंजर बैंड में, ये क्लियरली इंडिकेट कर रहा है कि शेयर अभी बुलिश है। शेयर एक रेंज में ट्रेड कर रहा था और वहां से अब बाहर निकल गया है, इसीलिए बोलिंजर बैंड में एक्सपेंशन देखने को मिल रहा है। कौन से लेवल्स इस शेयर के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे उसके लिए फोर ईएमए इंडिकेटर को यूज करेंगे और मैंने फोर ईएमए इंडिकेटर को यहाँ पे यूज किया है। और यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि शेयर के लिए नीचे में कहाँ पे सपोर्ट है। शेयर के लिए सपोर्ट है अट्ठारह रुपए तेईस पैसे और सत्रह रुपए चौवालीस पैसे के लेवल्स पे। तो इन लेवल्स को नोट कर लीजिए, एटीन रुपीज ट्वेंटी थ्री पैसे का लेवल्स और सेवनटीन रुपीज फोर्टी फोर पैसे का लेवल्स, ये दोनों लेवल काफी इंपॉर्टेंट है इस शेयर में। फोर ईएमए इंडिकेटर में एक चीज आप क्लियरली नोटिस कर सकते हैं कि जब इस शेयर में एक बुलिश ट्रेंड बना, जब ये चारों लाइंस सीक्वेंस में आए, ब्लैक लाइन सबसे नीचे जो कि 55 ईएमए इंडिकेटर है, यहाँ पे इस पॉइंट पे, वहां पे वहां से इस शेयर ने इस ब्लू लाइन को रिस्पेक्ट किया है जो कि 8 ईएमए इंडिकेटर का लाइन है। और मैं इसीलिए मैंने दो लेवल्स बताए कि ये जो शेयर है ये ब्लू लाइन और ग्रीन लाइन के नीचे नहीं जाएगा, इसके ऊपर ही शेयर ने ट्रेड किया है। आप इस चीज को यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं। इसीलिए जो मैंने आपको लेवल्स बताए वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस शेयर के लिए। अठारह रुपए तेईस पैसे और सत्रह रुपए चौवालीस पैसे।
शेयर में अगर मुनाफा वसूली होती है और शेयर नीचे आता है, क्योंकि शेयर क्लोज हुआ है उन्नीस रुपए पंद्रह पैसे पे, तो अठारह रुपए तेईस पैसे और सत्रह रुपए चौवालीस पैसे के ऐसे लेवल्स हैं जहां इस शेयर को फिर से एक्यूमुलेट किया जा सकता है, क्योंकि शेयर ओवरऑल बुलिश है वीकली टाइम फ्रेम में, पर शॉर्ट टर्म में मुनाफा वसूली देखने को मिल सकती है। और ये चीज कहाँ क्लियर होता है? ये चीज क्लियर होता है जब हम शेयर को डेली टाइम फ्रेम में खोलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेली टाइम फ्रेम में जब मैंने RELIANCE POWER के शेयर को खोला हुआ है कि बोलिंजर बैंड में एक कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिल रहा है डेली टाइम फ्रेम में, मतलब शॉर्ट टर्म में शेयर में मुनाफा वसूली देखने को मिल सकती है। साथ ही एक चीज आप यहाँ पे क्लियरली नोटिस कर सकते हैं कि पिछले तीन दिनों में इस शेयर में बिकवाली देखने को मिली है। जो ये जो रेड बार्स हैं हिस्टोग्राम के, वो क्लियरली दिखा रहे हैं कि शेयर में शॉर्ट टर्म में बिकवाली देखने को मिली है, तो शेयर शॉर्ट टर्म में नीचे आ सकता है, इसको आप नोट कर लीजिए। और शॉर्ट टर्म में नीचे आएगा तो जो लेवल्स बताए वो काफी इंपॉर्टेंट है, वहां पे इस शेयर को खरीदना है। अब ऊपर में इस शेयर के लिए कहां पे रेजिस्टेंस है उसको देखिए। ऊपर में ये शेयर को उन्नीस रुपए उनचालीस पैसे के लेवल्स के ऊपर में डिसाइसिवली ट्रेड करना पड़ेगा। अगर ये शेयर उन्नीस रुपए उनचालीस पैसे के लेवल्स के ऊपर में डिसाइसिवली ट्रेड करता है तो ये शेयर और ऊपर के टारगेट्स दिखा सकता है। और वो टारगेट्स क्या होंगे? वो वो टारगेट होगा इक्कीस रुपए इक्कीस पैसे का। मतलब ये शेयर इक्कीस रुपए को भी क्रॉस कर सकता है और इक्कीस रुपए इक्यासी पैसे यानी बाईस रुपए के तरफ भी जा सकता है, लेकिन इसके लिए शेयर को डिसाइसिवली ऊपर ट्रेड करना पड़ेगा। शॉर्ट टर्म ट्रेंड थोड़ा बहुत बेरिश है, मतलब थोड़ा बहुत इसमें प्रॉफिट बुकिंग अभी देखने को मिल सकता है। ओवरऑल ट्रेंड अभी भी शेयर का बुलिश है और ऐसे में जो लेवल्स मैंने आपको बताए वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि नीचे में इस शेयर को कहाँ एक्यूमुलेट करना है, कहाँ एक्यूमुलेट करना है वो मैंने आपको लेवल्स बताया। एक एक अठारह रुपए तेईस पैसे और दूसरा सत्रह रुपए चौवालीस पैसे। एक अठारह रुपए पंचानवे पैसे के लेवल पे भी इस शेयर के लिए सपोर्ट है। तो इन लेवल्स को क्लियरली नोट कर लीजिए। long term ट्रेंड अभी भी बुलिश है इस शेयर का, पर शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है और ऐसे में नीचे के लेवल्स में इस शेयर को एक्यूमुलेट करना चाहिए। अगर मैं रिजल्ट्स की बात करूं तो पिछले क्वार्टर में कंपनी को 1730 करोड़ का रेवेन्यू कंपनी ने किया था। तो कंपनी ने रेवेन्यू तो ठीक ठाक किया था और पिछले ही क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट में भी आई थी। आप देखिए 322 करोड़ का नंबर है प्रॉफिट का। उससे पहले लॉस दो करोड़ का, 340 करोड़ का, 161 करोड़ का। तो लगातार लॉस के क्वार्टर्स देने के बाद पिछले क्वार्टर में कंपनी प्रॉफिट में आई थी। तो रिजल्ट भी कंपनी का देखना होगा कि नेक्स्ट क्वार्टर में कंपनी कैसा रिजल्ट करती है, क्या कंपनी फिर से प्रॉफिट कर पाती है, और अगर कंपनी ने अच्छा रिजल्ट किया तो बड़े टारगेट्स निकल के आएंगे। देखिए RELIANCE POWER का शेयर का ओवरऑल ट्रेंड अभी भी बुलिश है, जैसा मैंने आपको बताया, पर शॉर्ट टर्म में थोड़ा बहुत मुनाफा वसूली देखने में मिल सकता है। पिछले हफ्ते भी ओवरऑल ये शेयर साढ़े आठ परसेंट से ज्यादा नीचे आया है, तो पिछले हफ्ते भी मुनाफा वसूली देखने को मिली और मुझे लगता है कि ये ट्रेंड थोड़ा बहुत कंटिन्यू करेगा। एक शेयर में कुछ मुनाफा वसूली देखने को मिल सकती है शॉर्ट टर्म में, पर long term ट्रेंड अभी भी इस शेयर का बुलिश है।
और रिजल्ट से पहले ये शेयर शायद और ऊपर के लेवल्स दिखाए, क्योंकि कंपनी ने अच्छा क्वार्टर दिया था लास्ट क्वार्टर। ऐसे में एक्सपेक्टेशन बन जाता है कि कंपनी और अच्छा रिजल्ट करके देगी। तो reliance power के शेयर को लेकर मैं बुलिश हूं, पर शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बुकिंग होगा और ऐसे में जो लेवल्स हैं नीचे के वहां पे इस शेयर को एक्युमुलेट किया जा सकता है। अठारह रुपए तेईस पैसे, सत्रह रुपए चौवालीस पैसे के लेवल्स मेरे हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट होंगे इस शेयर के लिए। देखते हैं आगे क्या होता है इस शेयर में, पर लॉन्ग टर्म में ये शेयर बुलिश नजर आता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर देना, सॉरी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही मैं आपको एक चीज और बताता हूं कि शेयर खरीदने से पहले आप अपना रिसर्च जरूर कर लें और उसके बाद ही शेयर खरीदें, क्योंकि ये वीडियो सिर्फ एडुकेशनल पर्पज से बनाई गई है। जो मैंने चार्ट में देखा वो मैंने आपको बता दिया, बाकी आप अपना रिसर्च जरूर कर लीजिए अगर आप शेयर खरीदते हैं reliance power का। Thanks for watching friends.